ओए उल्लू के पट्ठे, इतनी सी उम्र में ये तूने क्या पीना शुरू कर दिया है? तुझे कोई हया शर्म है
अब्बू ये आपको कहाँ से मिली?
क्या? ये तू इतना बिगड़ जाएगा मैं सोच भी नहीं सकता था।
अरे नहीं नहीं अब्बू, गलती हो गई है, माफ कर दें, आइंदा नहीं करूंगा ऐसी हरकत।
वाह, आज पकड़ा गया तो गलती हो गई है, वरना तो इन हरकतों में लगा रहता। मैं तुझे बेटा ऐसे माफ करने वाला नहीं हूं। आज से तेरी पॉकेट मनी और घर से निकलना बंद। मोमिना, इसमें नजर रखना।
जी ठीक है अब्बू, आप बेफिक्र हो जाएं।
जाहिल आदमी, कोई शर्म हया ही नहीं है।
शुक्र है अब्बू को तुमने मेरा नहीं बताया, वरना मैं बहुत बुरे तरीके से फंस जाती।
आप ही आप तो बच गई हैं, पर मेरे ऊपर मुफ्त की पाबंदियां लग गई हैं। आखिर ये आपको लत लगी कहाँ से है?
छोड़ो इस बात को, बस तुमने परेशान नहीं होना। जेब खर्ची मैं तुम्हें दे दिया करूँगी और बाकी ये बात राज रहनी चाहिए।
यार आप ही मेरी बात सुनो, अगर अब्बू को किसी और तरीके से पता चल गया तो, या अब्बू ने आपको कभी स्मोक करते देख लिया फिर क्या होगा? कभी सोचा है आपने?
फिलहाल तुम छोड़ो इन बातों को, कुछ नहीं होता। मैं तुम्हें पैसे ला के देती हूँ, मुझे सिगरेट की एक डब्बी ला दो। अब तो अब्बू भी घर पर नहीं है।
मैं कोई पागल हूँ जो अब भी ये काम करूंगा? मैं नहीं जा रहा।
क्या करूँ मैं, किससे मंगवाऊँ?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम गुफरान भाई, मैं मोमना बात कर रही हूँ। कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? और आज कैसे याद कर लिया, कोई काम था क्या?
जी काम तो है, मगर थोड़ा राजदारी से अगर आप करें तो।
अच्छा बताएं क्या काम है?
वो मुझे आप एक सिगरेट की डब्बी ला दें, मैं पैसे दे दूँगी आपको।
ये क्या बोल रही हो? अगर मामू को पता चल गया तो मैं उनका सामना कैसे करूंगा?
किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, आप बेफिक्र हो जाएं, बस मेरा छोटा सा काम कर दें प्लीज़।
चलो ठीक है, लेकिन मैं तुम्हारे घर देने नहीं आऊँगा क्योंकि वहाँ पे कैमरे लगे हुए हैं। तुम ऐसा करना, कल 12 बजे कमर्शियल एरिया वाले पार्क में आ जाना।
जी ठीक है गुफरान भाई, thank you so much.
मैंने सिगरेट की डब्बी ले ली है, जल्दी से पहुँचो उस जगह पे जहाँ का मैंने तुम्हें कहा था।
सॉरी गुफरान भाई, मैंने आपको तकलीफ़ दी, लाएं जल्दी से दें।
सॉरी की कोई बात नहीं है, ये लें आपकी चीज़।
शुक्रिया गुफरान भाई।
शाबाश बेटा, बहुत अच्छा काम कर रही हो। तुमने तो आज मेरा सर फखर से बुलंद कर दिया। वाह।
अब्बू आप ये मेरी नहीं है, ये आपने भाई को घर से निकलने के लिए मना किया था ना, तो ये मैं उसके लिए लेने आई हूँ।
झूठ मत बोलो और कुछ शर्म करो, तुम्हारी सारी हकीकत मैं जान चुका हूँ। हाँ बेटा गुफरान, आज मेरे ऑफिस कैसे आना हुआ?
अंकल दरअसल बात कुछ इस तरह से है कि मोमना की मुझे कॉल आई थी, वो कह रही थी कि मुझे सिगरेट ले दो, मुझे कुछ मुनासिब नहीं लगा इसलिए आपके पास चला आया कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। अब आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
और तुम्हें अंदाज़ा भी है तुम मेरी बेटी के बारे में क्या बात कर रहे हो? अगर ये बात झूठ निकली ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
अंकल मैं सच कह रहा हूँ, अगर ये बात झूठ निकली तो जो मर्जी सजा मुझे दे दीजिएगा।
ओ मेरे खुदाया, मैंने जब तुम्हें बाहर निकलने से मना किया था तो इधर क्यों ठहरे हो?
अब्बू मैंने आपको कुछ बताना है। वो मोमिना।
बस बस, अब कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। गुफरान मुझे सब कुछ बता चुका है। अफसोस तो मुझे इस बात का हो रहा है कि मेरे अपने बेटे ने मुझसे बात छुपाई रखी।
जी अब्बू मुझसे गलती होगी, मुझे माफ़ कर दें। चलें अभी चल के उसे समझाते हैं।
नहीं, अभी वक्त नहीं आया, कल उसे मैं खुद रंगे हाथों पकड़ूंगा। मैंने तुम्हें बेटी समझकर खूब प्यार दिया और तुमने मेरे प्यार का नाजायज़ फायदा उठाया। ये दिन देखने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया?
अंकल खुद को संभालें, ये सब बताने का मकसद आपका दिल दुखाना नहीं था।
अब्बू मुझे माफ़ कर दें, मैं पाँव पकड़ कर माफ़ी मांगती हूँ, मैं बहक गई थी। अब मैं वादा करती हूँ आइंदा आपको कभी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मेरी पहली और आखिरी गलती समझकर माफ़ कर दें।
ठीक है बेटा, ये तुम्हारी पहली गलती थी इसलिए मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ। आइंदा ऐसी गलती दोबारा नहीं होनी चाहिए। चलो अब घर।
इस वीडियो को सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। हो सकता है आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल दे।